नमस्कार, Amna Samna को स्वागत करुछि मु शक्ति। आज Amna Samna रे आम सहित अछंती भारत सरकार दक्षता विकास उद्यमिता सूचना प्रयुक्ति विद्या तथा जोगाजोग मंत्री श्रीयुक्त Rajeev Chandrasekhar। आमे तांक सहित कथा हवा। राजीव जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है Argus News में।
Thank you, नमस्कार।
आप ऐसे डिपार्टमेंट, ऐसे मंत्रालय के साथ आप जुड़े हुए हैं जिसका डायरेक्ट कनेक्शन रोजगार के साथ है, यूथ के साथ है। तो हम आपसे जानना चाहेंगे, आपके गवर्नमेंट का सबसे फ्लैगशिप जो इनिशिएटिव था 2016 में स्किल डेवलपमेंट, युवाओं को स्किल्ड करना, तो 6 साल हो गया और आज 6 साल के बाद आप कहाँ देखते हैं ये कितना सक्सेसफुल हुआ है?
देखिए, आपने, आपने सही कहा कि दोनों जो मेरे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, जो प्रधानमंत्री मोदी जी ने मुझे दिया है आठ जुलाई, सात जुलाई 2021, उनका दोनों का एक कॉमन थ्रेड है हमारे युवाओं के फ्यूचर। और मैं मानता हूँ कि मेरा एक खुशकिस्मती है, या आप जो भी कहें मेरा एक प्रिविलेज है कि मैं इसमें यहाँ पे कुछ योगदान कर सकूँ। आपने एकदम सही पकड़ा है कि 2016 में जो प्रधानमंत्री मोदी जी का एक विजन था स्किलिंग का, उन्होंने कहा तब 2016 में कि हमारे युवाओं को ना ही हम डिग्री दें और एजुकेशन दें, लेकिन साथ-साथ उनको रियल लाइफ इंडस्ट्री के एक्सपीरियंस और उसके लिए जो स्किल की ज़रूरत है उसके लिए भी एक प्रोग्राम खड़ा करें। तो 6 साल में 2016 से आज तक, उस बीच में आप जानते ही हैं 2 साल के कोविड महामारी भी था, उसमें 3 करोड़ से ज़्यादा भारत के युवाओं को स्किल दिया गया है। और इसका लोग कहते हैं इसका इम्पैक्ट क्या हुआ है, कितने नौकरी मिले हैं लोगों को, रोज़गार कितने मिले हैं। हमारे जो सर्वे से निकलता है कि इस 3 करोड़ से मिनिमम 65% लोगों को तो डायरेक्ट employment मिला है। और दूसरा ये इम्पॉर्टेंट एक डेटा पॉइंट आपको, आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि 2017, 18, 19, 20, 16, 17, 17, 18, 19, 20, 3 साल के हमने जो पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे हम करते हैं सरकार, उसमें ये भी देखा गया कि अनएम्प्लॉयमेंट का रेट जो है 6.4% से लेकर 4% तक घटा था बिफोर कोविड। तो स्किलिंग का direct impact on employment, skilling का डायरेक्ट इम्पैक्ट होता है बच्चों के कॉन्फिडेंस पे, क्योंकि वो एक्सपीरियंस करते हैं स्किल का, और स्किलिंग का डायरेक्ट कॉन्सिक्वेंशियल इम्पैक्ट होता है अनएम्प्लॉयमेंट रेट घटने का। तो मैं मानता हूँ ये जो 6 साल में हमने प्रधानमंत्री मोदी जी के विजन को हमने इम्प्लीमेंट किया सरकार ने, उसका काफ़ी इम्पैक्ट रहा है। और इस पोस्ट कोविड के दुनिया में, पोस्ट कोविड के रियलिटी में जो दुनिया के देशों में एक वर्कफोर्स के शॉर्टेज और वर्कफोर्स का डिस्ट्रप्शन हो रहा है, वहाँ पर भी भारत के युवाओं को एक बड़ा रोल प्ले करने का एक अवसर हम आगे वाले दिनों में देखते हैं।
जी, जैसे आप बोल रहे थे कि दो साल कोरोना काल का जो रहा उस उसके लिए ना कि भारत में पूरे दुनिया में उसका प्रभाव रहा, तो उसी हिसाब से जो लॉस हुआ था उसके कारण हम देखेंगे दुनिया के बारी बाकी जो इकोनॉमी है वो नीचे आ गए, लेकिन भारत का इकोनॉमिक ग्रोथ रेट वो, वो पूरे बाकी जो डेवलप्ड कंट्री है उससे भी ज़्यादा है, आगे दौड़ रहा है। और उसमें ये जो हमारे ये जो स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम और एंटरप्रेन्योरशिप, नई स्टार्टअप, इसका कितना योगदान है और आफ्टर कोविड ये कैसे अभी उसका गति अभी कैसे?
नहीं, आपने बहुत अच्छा प्रश्न पूछा, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी जी का हमेशा एक संकल्प रहा है, उनका एक विश्वास रहा है कि भारत के जो हम भविष्य के बारे में बात करते हैं, भारत के भविष्य का आर्किटेक्चर और उसका जो नींव और उसका रिजल्ट हमारे युवा पीढ़ी बनाएगा। ये हम वो हमेशा कहते आए रहे हैं, इसीलिए 2016 में उन्होंने स्किल इंडिया लॉन्च किया और 2015 में उन्होंने डिजिटल इंडिया लॉन्च किया, क्योंकि दोनों के लिए ऑडियंस और टारगेट थे हमारे युवा। और उनका ये एकदम अनवेवरिंग बिलीफ था कि हमारे युवा पीढ़ी देश को इतने आगे ले जाएंगे। वो सोचते थे ये 2016 में और 15 में, और आज देखिए क्या हो रहा है। 2022 में भारत विश्व के सबसे तेज़ी से इकोनॉमिक ग्रोथ होने वाला इकोनॉमी बन गया है। यहाँ पे सबसे ज़्यादा स्टार्टअप्स हो रहे हैं, 100 से ज़्यादा यूनिकॉर्न्स बने हैं डेढ़ साल में। भारत बना है विश्व के third largest startup and innovation ecosystem. और ये किसने किया है? हमारे युवा पीढ़ी ने। ये पैंसठ साल जो हमारे हम पचहत्तरवीं साल मना रहे हैं इंडिपेंडेंस के, उससे पैंसठ साल से ज़्यादा Indian economy was controlled by few families. और ग्रोथ होता या नहीं होता वो तय करते थे कि ग्रोथ होगा तो कैसे होगा, ग्रोथ होगा तो कितना होगा। आज देखिए हमारे इकोनॉमी के कौन दौड़ा रहे हैं इकोनॉमी को, हमारे फर्स्ट जनरेशन युवाओं जो अपने बल पे, अपने आइडिया से, अपने हार्डवर्क से सक्सेसफुल कंपनीज बना रहे हैं। तो प्रधानमंत्री मोदी जी का जो विजन था 2015-16, उन्होंने डिजिटल इंडिया लॉन्च किया 15 में, 16 में स्किल इंडिया लॉन्च किया। उसके जो फल, उसके जो रिजल्ट्स आज आप हमको देखने को मिल रहा है कि 2022 में जब यूएसए जैसे देश, उनके इकोनॉमी दो क्वार्टर से रिसेशन में पड़ गया है। चाइना जैसे देश जो कहता था कि मैं आएगी इमर्जिंग सुपर पावर हूँ, अभी भी वो चौथे और पांचवें लॉकडाउन में में बिजी हैं। और हम ऐसे देश बन गए हैं कि हमारे युवा शक्ति, हमारे सरकार की नीयत और एक्टिविटीज़ 200 करोड़ लोगों को वॉलंटरी टीका दिलाना, मुफ्त में टीका दिलाना, और उसके साथ साथ हम इकोनॉमी को सबसे दुनिया के सबसे बड़े इकोनॉमी बनाने में तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। तो ये सब नैरेटिव जो आज को हम एक्सपीरियंस कर रहे हैं, देख रहे हैं, उसका सब नींव था 2016 के स्किल इंडिया मिशन में और 2015 में डिजिटल इंडिया मिशन।
जी, जैसे आप बोले और आपके सरकार का ये प्रायोरिटी रहा है आज तक कि युवाओं के ऊपर वो ज़्यादा फोकस करते हैं, और हमारा देश भारत जहाँ की विश्व के सबसे ज़्यादा प्रतिशत हमारा पॉपुलेशन का जो यूथ पावर है बाकी देश के हिसाब से अगर देखेंगे तो हमारे पास स्किल जो मैन पावर है वो बाकी देशों के लिए भी चाहिए, उनका डिमांड है, भारत के मैन पावर उन्हें चाहिए। तो आज के हिसाब से अगर देखेंगे तो किन क्षेत्र में ज़्यादा डिमांड है भारत के मैन पावर का?
देखिए, मैं नवंबर दिसंबर 2021 में प्रधानमंत्री मोदी जी ने मुझे भेजा था दुबई, और वहाँ पे एक ऐसे मीटिंग हुआ था और मीटिंग में मैं भी पहली बार जा रहा था एज अ मंत्री, और हम स्किल के बारे में बात करना शुरू किए हम वहाँ के मंत्री लोगों से और वहाँ के बिजनेस और इंडस्ट्री के साथ। और मेरे मन में ये था कि जो हम पचासों साल से कर रहे हैं कि मिडल ईस्ट में हम यहाँ से लो स्किल वर्कर्स भेजेंगे, उनको वहाँ उसका डिमांड है, लेकिन साफ ये पता चल गया मुझे, और आज वो एक एक तरह से रियलिटी बन गया है कि पूरे विश्व के नेशंस में डिमांड है young, highly motivated, highly skilled workforce की, और उसका स्पैन है ब्लू वाइट कॉलर से ब्लू कॉलर, यानी कि वो एआई इंजीनियर भी बन सकता है, वो कंस्ट्रक्शन सुपरवाइजर भी हो सकता है, वो इवेंट मैनेजर भी बन सकता है, वो हॉस्पिटैलिटी में स्टूवर्ड या वेटर भी हो सकता है। ऐसे एक बहुत बड़ा स्पेक्ट्रम ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ खड़ा हो गया है दुनिया के देशों में, और वो ढूंढ रहे हैं talented, skilled, dedicated, hard working resources. और ये जो चार अक्षर मैं कह रहा हूँ ना, talented, dedicated, skilled and hard working, वो डिस्क्राइब करता है हमारे युवाओं को। तो मैं मेरा ये सोच है और मेरा ये मानना है कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो 2016 में कहा था कि India can be a talent nation for the world, उन्होंने कहा था 2016 में, वो रियलिटी बन रहा है आज।
कि बहुत बड़ा स्पेक्ट्रम ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ हमारे युवाओं के लिए हैं। जैसे मैंने कहा, on one end construction, on the other end artificial intelligence, on one end event management और दूसरा एंड में हॉस्पिटैलिटी। बहुत सारे ऐसे अपॉर्चुनिटीज़ है। और अगर आप मुझसे पूछेंगे कि क्या एक अपॉर्चुनिटी है, ऐसा कुछ नहीं है। जापान के जो अपॉर्चुनिटीज़ है अलग हैं, यूके में जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं हेल्थ केयर के अपॉर्चुनिटीज़ है, बहुत बड़े अपॉर्चुनिटीज़ हैं। यूरोप में event management, hospitality, health care, construction में बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं। मिडल ईस्ट में टेक्नोलॉजी, कंस्ट्रक्शन, रियल एस्टेट में बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ हैं। इसीलिए प्रधानमंत्री मोदी जी हमेशा कहते हैं और हम सब, धर्मेंद्र प्रधान जी, मैं सब युवाओं को यही कहते हैं कि देखिए ऐसा अपॉर्चुनिटी खोइए मत, आप जल्द से जल्द कोई भी स्किल पर जो, जो आपको रुचि हो उस पर फोकस कीजिए, सीखिए, पढ़िए, क्योंकि जो जो अपॉर्चुनिटीज़ का एक अवसर का जो एक माहौल बन रहा है या अपॉर्चुनिटी का जो ओशन बन रहा है और जो बना रहे हैं हमारे सरकार, उसको खोइए मत। आप जल्द से जल्द स्किलिंग कीजिए और उस अपॉर्चुनिटीज़ की जो ट्रेन पकड़िए। और मैं कहता हूँ कि skilling is a passport to prosperity. Skill के द्वारा ही आपको इस जो अपॉर्चुनिटी के ट्रेन में अगर आपको चढ़ना है, आप स्किल कीजिए और इस ट्रेन पे चढ़िए।
ये राजीव जी, आप Odisha में आए हैं तो Odisha के बारे में थोड़ा आपसे बात करना चाहेंगे। Odisha हम देखेंगे तो Odisha के जो लोग हैं, Odisha के जो स्किल पीपल है, आज गुजरात में जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, डायमंड इंडस्ट्री में जो स्किल मैन पावर है वो मैक्सिमम Odisha से है, सिर्फ गुजरात नहीं बाकी कई राज्यों में। ये कोरोना के समय हम हम दे, ये दे, देखने को मिला जब लॉकडाउन के कारण सारे इंडस्ट्रीज बंद हो गए तो लाखों के तादाद में जो बाहर काम करते हैं उड़िया लोग वो लौट आए। लेकिन आपके सरकार का ये प्रायोरिटी रहा है जो स्किल मैन पावर है उनके उनके इलाके में अगर काम मुहैया करा जाए, लेकिन Odisha में ये नहीं हो पाया है आज तक। इसका क्या कारण आप देखते हैं और क्या सजेशन रहेगा इसके हल के लिए?
नहीं, कारण तो मैं इतना एक्सपर्ट तो हूँ नहीं कि मैं कारण बता सकूँ, लेकिन मैं एक तो ये काफ़ी कॉन्फिडेंटली कह सकता हूँ कि जो स्किलिंग होता है या सरकार देते हैं, स्पेशली स्टेट गवर्नमेंट, वो डिपेंड करता है वो स्टेट गवर्नमेंट के एम्पथी और उनका रिस्पॉन्सिवनेस पर। मैंने पूरे देश के काफ़ी स्टेट्स में मैंने विज़िट किए हैं, हमारे स्किल सेंटर्स को विज़िट किए हैं, हमारे स्टूडेंट्स के साथ मैंने इंटरेक्ट किया और ये काफ़ी क्लियरली देखने को मिलता है कि कोई ऐसे स्टेट हैं जहाँ पर स्किलिंग को बहुत एक फोकस माना जाता है और युवाओं के फ्यूचर पर एक पॉलिटिकल फोकस होता है, एडमिनिस्ट्रेटिव फोकस होता है कि हम अपने युवाओं को उनके लाइफ में ज़्यादा से ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ प्रदान करें। और ऐसे भी स्टेट होते हैं, अब मैं नाम नहीं लूँगा, जहाँ पर काफ़ी सारे मीन्स पब्लिसिटी करते हैं, लेकिन वो जो कोर इश्यू ऑफ युवाओं को एम्पावर करना वो करते नहीं हैं, भूल जाते हैं या उनको उसका रुचि नहीं होता। आ, हाल ही में मैं गया था एक स्टेट में, नाम नहीं लूँगा, और उसका परसेप्शन ये है कि वहाँ का जो भी है मंत्री बड़े डायनामिक हैं, वो फॉरेन जाते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं। लेकिन मैं उनके एक बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट में गया और वहाँ पर एक आईटीआई था, स्टेट गवर्नमेंट का चला था वो चला था वो आईटीआई, और वो 1967 के बाद उस आईटीआई में कोई भी मॉडर्नाइजेशन हुआ नहीं। और वहाँ के बच्चों को एक एक तरह से उन्होंने कंडेम कर दिया था कि वही जो 67 में टेक्नोलॉजी सिखाते थे वो आज भी सिखा रहे हैं। तो ये अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट्स के अलग अलग से मैं मानता हूँ अप्रोच टू युवा। मैं तो हर मुख्यमंत्री और हर स्टेट को ये कहता हूँ कि आप स्किल इंडिया के साथ पार्टनरशिप कीजिए, आप स्किलिंग में फोकस कीजिए, पैसा डालिए, एक नेटवर्क बनाइए, क्योंकि स्किल से ही हमारे युवाओं का एम्पावरमेंट होता है और युवा ही हमारे स्टेट के, आपके स्टेट के सबसे बड़े एसेट्स होते हैं। तो ये प्रधानमंत्री मोदी जी का एक विजन बड़ा स्पष्ट है। अलग अलग स्टेट्स उसको मानते हैं, जो स्टेट्स मानते हैं हमारे उन अपने युवाओं के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं, कोई स्टेट नहीं करते हैं तो अभी हम हमारा हमको तो एडवाइस ही देना हमारा हम, हमारे पावर तो वही है। लेकिन मेरा एडवाइस और सुझाव, मैं ज़्यादा Odisha के बारे में जानता नहीं हूँ, इसलिए मैं ज़्यादा उसके उस डिटेल में नहीं जाऊँगा, लेकिन मैं ये एडवाइस ज़रूर दूंगा कि युवाओं के लिए स्किलिंग और डिजिटल इंडिया जैसे प्रोग्राम, सेंट्रल गवर्नमेंट के प्रोग्राम, नरेंद्र मोदी जी के प्रोग्राम बहुत ही ट्रांसफॉर्मेशनल हैं। वो जुड़ जाएं यहाँ पर, अगर जुड़े नहीं हैं या जुड़े हैं तो ज़्यादा जुड़ें और ज़्यादा से ज़्यादा स्किलिंग हमारे Odisha के युवाओं को दो दें, ताकि वो जो मेन स्ट्रीम के ये जो अपॉर्चुनिटीज़ बन रहे हैं, drones, technology, space, agritech, media tech, इस सब में कितने सारे अपॉर्चुनिटीज़ बन रहे हैं इन इंडिया एंड अब्रॉड। तो उसमें सब अपॉर्चुनिटीज़ अगर बना रहे हैं सरकार, इस अपॉर्चुनिटी के पीछे उड़िया के भी युवा वो, वो परसू करें। और, और हम तो धर्मेंद्र प्रधान जी तो हैं ही उड़िया से, और वो तो एकदम कमिटेड हैं कि यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा स्किलिंग के लिए जो भी मांग है हम करेंगे और उसका कोई डाउट होना नहीं चाहिए। लेकिन राज्य सरकार भी उसका एक तय कर लें कि वो उनको ये प्रायोरिटी बनाना है।
जी, बहुत बढ़िया। राजीव जी, बाकी जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और कम्युनिकेशन के बारे में आपके साथ वो मुद्दे पर भी चर्चा करेंगे। राजीव जी, हम अब बात करेंगे जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और कम्युनिकेशन के बारे में। हाल ही में आपके गवर्नमेंट का ये डिसीजन आया कि Odisha के छब्बीस हज़ार से ज़्यादा गांव में फोर जी नेटवर्क पहुंचा जाएगा और उससे पहले भी ये डिसीजन हुआ था अराउंड चार हज़ार टावर्स लगेंगे। तो ये बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट होने वाला है Odisha में, तो उसी हिसाब से उसके लिए स्किल मैन पावर का भी ज़रूरत होगा। तो ये जो प्रोजेक्ट्स आने वाला है तो उसके साथ जो Odisha के जो स्किल्स मैन पावर है वो उनको मौका मिले और उनका ठीक उपयोग हो, इसके लिए कुछ प्लान है?
नहीं, देखिए, एक तो मैं आपको बताऊं कि जो डिजिटल इंडिया का प्रोग्राम प्रधानमंत्री मोदी जी ने 2015 में लॉन्च किया था, आज के दिन 80 करोड़ भारतवासी इंटरनेट से जुड़े हुए हैं और कनेक्टेड हैं, और अगले 2-3 साल में बाकी जो 40 करोड़ भारतवासी हैं वो भी जुड़ जाएंगे। और जो आपने सुना ये प्रोग्राम, प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा कि हम सैचुरेट करना चाहते हैं, कोई भी ऐसा भारतवासी नहीं होगा जिसको और उन जिनको इंटरनेट से जुड़कर सरकार के स्कीम्स, सरकार के डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र का जो फैसिलिटी है उनको ना मिले। तो एक वो एक स, एक, एक तरह से प्रधानमंत्री मोदी जी ने तय कर लिया है कि हर भारतवासी और सैचुरेशन हर स्कीम के हर बेनिफिशियरी को स्कीम के बेनिफिट्स मिलने चाहिए। और ऐसा कभी नहीं होना चाहिए कि कहीं दूर दूर दरार में वहाँ वो उनके पास इंटरनेट ना होने के कारण उसको बेनिफिट स्कीम का बेनिफिट ना पहुंच पाए। तो ये जो दो दिन पहले कैबिनेट ने निर्णय किया है और बीएसएनएल का रिवाइवल और बीएसएनएल के द्वारा और साथ में ऐसे एक कवरेज का जो माहौल होगा, उससे मैं मानता हूँ बहुत सारा बेनिफिट और बहुत सारे लोगों को जो आज के दिन आ, सरकार के बेनिफिट से आ, जोड़ नहीं पा रहे हैं वो जुड़ जाएंगे। एक तो वो हुआ। दूसरा, आपने सही कहा कि ऐसे एक्टिविटी जो टावर बनाना है, नेटवर्क को रोल आउट करना है, फोर जी नेटवर्क को इंस्टॉल करना है, और अभी आ, आ, आने वाले दिनों में फाइव जी का नया नेटवर्क भी आएगा, उसके लिए काफ़ी स्किल्ड युवाओं की ज़रूरत पड़ेगा और उसके लिए भी हमने स्किल प्रोग्रामिंग काफ़ी शुरू किए हुए हैं। बट लाइक जैसे मैंने कहा, हमारा स्किलिंग प्रोग्राम होता है डिमांड ड्रिवन।
तो अगर Odisha के युवाओं या Odisha में जो इंडस्ट्रीज़ हैं या टेलीकॉम ऑपरेटर्स हैं, आई एस पीज़ हैं, डिमांड करते हैं कि ऐसा हमें 2000 युवाओं को ट्रेनिंग करना है, तो स्किल इंडिया उनके साथ बैठ के वो स्किल, स्किल प्रोग्राम डिज़ाइन करके वो उनको डिलीवर करने की कोशिश ज़रूर करेंगे और होगा भी ज़रूर। तो ये आ, आपने एक सही मुद्दा पकड़ा कि एक हाथ एक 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 साथ एक कवरेज का इश्यू भी सॉल्व हो जाता है और दूसरे और से रोज़गार भी मिल जाता है।
रोजगार भी मिल जाता है।
और मैं मानता हूँ ये बहुत ही पावरफुल कॉम्बिनेशन है डिजिटल इंडिया का और स्किल इंडिया का।
राजीव जी, मोदी सरकार का फास्ट फेज का अगर हम देखेंगे, वो सरकार जाम सरकार के नाम में फेमस था, जनधन, आधार और मोबाइल। हम ये कोरोना काल में देखेंगे ये तीन ये जो जाम बहुत काम आया लोगों का। आधार के कारण जो सही बेनिफिशियरी है उनके पास पहुंचा और जनधन अकाउंट में पैसा पहुंचा उनका और मोबाइल के जरिए उन्हें इंफॉर्मेशन मिला। लेकिन इसको बहुत बड़ा आलोचना झेलना पड़ा था जब ये शुरू हुआ था, जो विरोधी वो बता रहे थे कि एक पब्लिक स्टंट है, लेकिन उसका फ़ायदा लोगों के पास पहुंचा। और आगे इसे आप कैसे देख रहे हैं, आगे जाके ये फिर कैसा उसका लोगों के पास काम में आने वाला है और इसका एक्सपेंशन कैसा देखते हैं आप?
देखिए, आपने बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट मुद्दे पे हाईलाइट किया है, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी जी ने जब डिजिटल इंडिया लॉन्च किया था 2015 में, उन्होंने टेक्नोलॉजी का सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव ये कहा था कि आम आदमी के लाइफ में टेक्नोलॉजी के द्वारा बदलाव आए। उनका सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव ये था कि टेक्नोलॉजी के द्वारा हम कैसे गवर्नेंस के प्रोसेस इम्प्रूव करें, आम आदमी के जीवन में कैसे बदलाव लाएं, सिंप्लिसिटी लाएं, जो वो आज के दिन कहते हैं ईज़ ऑफ लिविंग। एक तो वो। दूसरा, मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि पैंसठ साल से इंडिया का एक जो नैरेटिव बना था और इसको राजीव गांधी ने 1985 में बड़ा फेमसली डिस्क्राइब किया था कि दिल्ली से जो सौ रुपये निकलता है बेनिफिशरीज की ओर, पंद्रह रुपये ही पहुंचता है बेनिफिशरीज के खाते में, पचासी जो रुपए हैं बीच के बिचौलियाँ, लीकेज, करप्शन खा जाता है। ये बड़ा एक फेमस नैरेटिव था और भारत के बारे में जब भी लोग कहते थे वही कहते थे कि ये एक बड़ा डिसफंक्शनल फॉर्म ऑफ गवर्नेंस है, इतना बड़ा देश है, ये कभी ये करप्शन निकलेगा नहीं और बेनिफिशरीज को सौ रुपये के पंद्रह रुपये ही मिलेंगे। ये तो एक, एक प्री डेस्टिन्ड नैरेटिव बन गया था इंडिया के बारे में। मोदी जी ने आकर 2015 में ही कहा कि मैं टेक्नोलॉजी से ये जो एज ओल्ड नैरेटिव को मैं इसको बदलूंगा, और उन्होंने डीबीटी और JAM Trinity, Aadhaar as an identification platform और ये जो जनधन योजना का अकाउंट बनाना, uh, सबको अकाउंट देना, उससे उस नैरेटिव को एकदम ट्रांसफॉर्म कर दिया उन्होंने। आज क्या होता है, आज दिल्ली से जो सौ रुपये निकलता है बेनिफिशरीज के अकाउंट में पहुंच जाता है डायरेक्टली, ना कोई लीकेज, ना कोई डिले, ना किसी को ऑफिस में जाके क्यू में खड़ा करना खड़ा करना पड़ता है। मैं रिसेंटली गया राजमुंड्री में पीएम किसान निधि के एक प्रोग्राम को चेयर करने में, और इतना सेटिस्फैक्शन लगा मुझे, पाँच हज़ार किसान एक कॉन्फ्रेंस हॉल में बैठे हुए हैं। प्रधानमंत्री जी दिल्ली में बैठकर उन्होंने चौथा किस्ता उन्होंने इनॉग्रेट किया, और उस कॉन्फ्रेंस हॉल में हर किसान के फोन में beep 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 beep, simultaneous, instantaneous, corruption free, responsive governance प्रधानमंत्री मोदी जी ने through the same JAM, through the same DBT, through the same JDY उन्होंने करके दिखाया। तो आपका प्रश्न ये है कि लोग तब आलोचना करते थे, आज तो कोई आलोचना करता नहीं है। आज सभी दुनिया के देश मान गए हैं कि India has become the pre eminent country in the world to use technology for the benefit of its people. ये मोदी जी ने करके दिखाया है। आने वाले दिनों में हमारा मैंडेट ये है, मोदी जी ने कह दिया है और बड़ा स्पष्ट कर दिया है कि हमें सैचुरेशन करना है। कोई भी भारतवासी जो बेनिफिशियरी है उनके हक उनके पास डायरेक्टली थ्रू टेक्नोलॉजी उनको मिलना चाहिए। तो हर स्कीम, हर गवर्नमेंट के स्कीम को हम डिजिटाइज करेंगे, हर सर्विस को हम डिजिटाइज करेंगे, और ये डिजिटल गवर्नमेंट का जो रफ्तार है उसको ज़्यादा करेंगे, ताकि हर, और उसके साइड में आप, आपने जो कहा पहले प्रश्न आपने पूछा और कि हम कनेक्टिंग करें, सबको कनेक्टिविटी देंगे, तो हर भारत के सिटीज़न को सरकार के स्कीम, सरकार के सर्विसेज से जुड़ने जुड़ने के लिए आसानी, उसको आसान बनाना और सैचुरेशन करना, ये हम आने वाले सालों में करेंगे।
जी हाँ, आखिर में आपसे जानना चाहेंगे, डिजिटल इंडिया के बारे में आप बता रहे थे जिसके बहुत सारे फ़ायदा मिल रहे हैं लोगों को, लेकिन उसके सामने बहुत बड़ा चैलेंज आज के दिन में है, वो साइबर फ्रॉड, साइबर क्राइम, जिसके लेकर खासकर जो मिडिल क्लास लोग हैं वो बहुत परेशान हैं। तो उसे निपटने के लिए आपके सरकार का क्या प्लान है?
बहुत एकदम एकदम सही क्वेश्चन आपने पूछा है कि हमारा जो सोच और कन्वेंशनल सोच है कि टेक्नोलॉजी और इंटरनेट भलाई के लिए है, लोगों को जोड़ने के लिए है, सरकार और लोगों के बीच में डिस्टेंस कम करने के लिए। लेकिन उसके साथ ऐसे भी थोड़े फिनोमिनन इंटरनेट और टेक्नोलॉजी का अ, हमको देखने को मिल रहा है जहाँ पे क्रिमिनलिटी, क्राइम, आपने जो कहा साइबर फ्रॉड, ये भी ऑन द राइज है, क्योंकि जैसे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इंटरनेट से जुड़ रहे हैं, थोड़ा क्रिमिनलिटी भी ज़्यादा हो रहा है। लेकिन इसके लिए हमने बड़े स्पष्ट तरीके से हमारे पॉलिसीज़ को बाउंड्री कंडीशंस डिफाइन किए हैं कि हमारे लिए पॉलिसीज़ इंटरनेट की ओपननेस, इंटरनेट के सेफ्टी एंड ट्रस्ट और इंटरनेट पे अकाउंटेबिलिटी हम लाएंगे। हर डिजिटल नागरिक को हम सेफ और ट्रस्टेड इंटरनेट महसूस करने का हमारा एक संकल्प है। तो उसके लिए हम लॉज ला रहे हैं, पॉलिसीज़ ला रहे हैं, साइबर सिक्योरिटी को जो भी करते हैं उनको आइडेंटिफाई करना करने के लिए हमने अच्छे अच्छे रूल्स बनाए हैं रिसेंटली। और हर सिस्टम, हमारा एक सिस्टम भी है, सर्ट करके एक ऑर्गेनाइजेशन है दिल्ली में, उसको स्टेट गवर्नमेंट्स के साथ स्टेट सर्ट्स को भी हम कैपेसिटी ज़्यादा कर रहे हैं ताकि इन्वेस्टिगेट करने के लिए हमारे पास टूल्स हों, कैपेबिलिटीज़ हों, क्योंकि साइबर फ्रॉड और साइबर क्राइम थोड़ा अलग है रियल लाइफ क्राइम से। तो उनको ढूंढना वो कहाँ पर है, क्योंकि हरियाणा में बैठे हुए बंदे को साइबर फ्रॉड कर सकता है उड़ीसा में, और केरल में बैठे हुए या सिंगापुर में बैठा हुआ केरल में कर सकता है साइबर फ्रॉड। तो ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स इशू है क्योंकि cyber space is not like normal space, लेकिन उसके लिए कैपेबिलिटीज़ और कैपेसिटीज़ हम बना रहे हैं। और मैं आपको स्पष्ट रूप से कह दूं कि लोग सेफ महसूस करें, ट्रस्टेड महसूस करें, लेकिन वो अपने आप को केयरलेस ना बनाएं कि इंटरनेट में भी यूज़र हार्म हो सकता है, इंटरनेट में भी लोग हो सकते हैं जो आपको ठग सकते हैं, जैसे ऑनलाइन ऑफलाइन वर्ल्ड में भी हो सकते हैं। तो आप भी थोड़ा केयरफुल रहें, लेकिन सरकार हर प्रयास करेगा कि इंटरनेट सेफ और ट्रस्टेड रहे और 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 जहाँ पर वो थोड़ा प्रॉब्लम है उसको हम सेफ और ट्रस्टेड बनाएं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद राजीव जी हमारे साथ बात करने के लिए।
धन्यवाद।
तो ଆମ ସହିତ Amna Samna ଥିଲେ କେନ୍ଦ୍ର ରାଷ୍ଟ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ Rajeev Chandrasekhar। ଅନେକ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ପ୍ରସଙ୍ଗରେ ସେ ତାଙ୍କର ଉତ୍ତର ରଖିଲେ। ତ ସମୟ ହେଉଛି Amna Samna ଏଇଠି ରଖିବା। ପୁଣି ଆସନ୍ତା ସପ୍ତାହରେ ଏଭଳି ଆଉ ଜଣେ ଚର୍ଚ୍ଚିତ ଚେହେରାଙ୍କ ସହିତ ଆମେ Amna Samna ହେବା। ବିଦାୟ ଦିଅନ୍ତୁ, ନମସ୍କାର।